सो हेलो गाइस सो इस वीडियो में हम लोग वेरिएबल का थोड़ा सा देख लेते हैं। अभी तक मैंने हेलो वर्ल्ड वगैरह एक्सप्लेन किया जो हम लोग इस नोट्स के हिसाब से जा रहे हैं। हाँ तो ये मैंने पिछले एक दो वीडियो पहले आपको समझाया था कि ये वेरिएबल्स है हमारे पास अवेलेबल c programming में, जो बेसिक वेरिएबल्स है। इसके अलावा भी कुछ है जो मैंने नहीं बताया, लेकिन जो बेसिक वेरिएबल्स है वो यही है। ओके तो इसको एक्चुअली मैं programming में कैसे यूज़ करते हैं हम लोग, जो मैं अभी बताने वाला हूँ, इसको मैं कमेंट कर दे रहा हूँ अभी के लिए, ये बस नोट्स के लिए ऐसे समझ लो आप। तो जो इंट वेरिएबल है, जो मैंने बताया था जी, इंट में हम लोग होल नंबर्स स्टोर करते हैं। इंट जो है वो एक इंटीजर से छोटा फॉर्म, एक कीवर्ड लिया हुआ है c programming में, जो इंट का एक स्पेसिफिक मीनिंग है c program के लिए, ठीक है। अगर आप इंट लिखोगे तो ये एक मीनिंग है इसका c programming के लिए। c programming को समझ में आता है इससे कि अभी हम लोग एक वेरिएबल बनाने वाले हैं जो एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल होगा, जिसमें हम लोग नंबर स्टोर करेंगे। तो ये इंट कीवर्ड के बाद आपको एक वेरिएबल नेम देना होता है, जो मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि जैसे हम लोग एक एक्स बोल के वेरिएबल बना सकते हैं, जिसमें हम मान लो टेन स्टोर करेंगे, क्योंकि इंटीजर जो है वो इंटीजर जो है वो होल नंबर स्टोर करता है, होल नंबर स्टोर करता है, जैसे वन टू थ्री इस टाइप का, ठीक है। तो इंटीजर हमने एक डिफाइन कर दिया, इसको बोलते हैं डिक्लेरेशन, ठीक है, वेरिएबल डिक्लेरेशन, ये भी यहाँ पर लिख देते हैं। तो वेरिएबल डिक्लेरेशन हो गया। इसके बाद आता है वेरिएबल initialization, क्योंकि आप देखोगे, मैं अगर वो पिछले वीडियो में भी बताया था, मान लो एक इंटीजर हमने वेरिएबल बनाया, उसमें हमने दस स्टोर किया, लेकिन हमने यहाँ पर बस बना के छोड़ दिया, हमने अभी तक इसमें कुछ स्टोर नहीं किया। तो उस केस के लिए हमें एक initialization ऑपरेटर होता है, जो कि सिंपल है, मैथमेटिक्स में भी आपने यूज़ किया होगा, आपको आइडिया, जो इक्वल टू होता है, ठीक है, इक्वल टू ऐसे हम लोग मान लो बीस लिख दिया हमने, उसके बाद सेमी कोलन, ये सेमी कोलन आपको याद रखना है, ठीक है, जो मैंने पिछले वीडियो में अभी बताया कि सेमी कोलन होता है कि एक तरीके से फुल स्टॉप जैसे काम करता है, जो कि c programming को पता चलता है कि कहाँ लाइन एंड हुआ है। तो ये एक तरीके से एक लाइन हो गया, तो उसको सेमी कोलन से हमने एंड कर दिया, और इसके बाद ये एक दूसरा एक्सप्रेशन हो गया, दूसरा लाइन जिसको हमने सेमी कोलन से एंड किया, तो ये बार बार सेमी कोलन आता ही जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया, ये वाला लाइन को हम लोग बोलेंगे initialization, ठीक है। ये हो गया वेरिएबल डिक्लेरेशन, ये वाले लाइन पे एक्स को हमने बनाया और यहाँ पर हम लोग एक्स में एक वैल्यू स्टोर कर रहे हैं, इसको बोलते हैं initialization. इनिशियलाइज कर रहे हैं हम लोग एक्स को, क्योंकि इससे पहले इसमें कोई वैल्यू नहीं था, तो ये एक तरीके से initialization हो गया, ठीक है। तो सिमिलरली ये जो कीवर्ड्स है, ये कीवर्ड्स ही मैंने लिखा हुआ है एक तरीके से, तो ये सारे कीवर्ड्स को हम लोग सेम तरीके से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं एक एक करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे कैर हो गया, कैर में मैंने बताया था कैरेक्टर स्टोर करते हैं, सिंगल कैरेक्टर्स जो होता है ना, ए बी सी डी वो ऐसे। तो कैर को भी एक नाम देना पड़ेगा। अगर मान लो मैंने इसको फिर से एक नाम दे दिया और इसमें मैंने स्टोर किया ए, ठीक है। ये जो होता है आ, कैरेक्टर जो होता है वो हम लोग सिंगल कोट में देते हैं C programming में। लेकिन आप देखोगे यहाँ पर एक एरर आ रहा है, ठीक है। बाकी सब तो कमेंटेड है ना, डबल और फ्लोट को मैंने कमेंट कर दिया और हाँ एक्स, बाकी सब ये जो कमेंट्स है ये मैंने बताया था कमेंट्स वाले वीडियो में कि कमेंट्स हम लोग दे रहे हैं ताकि हम लोग इसको देख के समझ पाए कि किस लाइन पे क्या हो रहा है। तो ये हमने एक्स बनाया, एक्स में हम लोग ट्वेंटी स्टोर किया, फिर कैर में हमने एक्स बनाया और उसमें ए स्टोर किया कैरेक्टर। लेकिन आप देखोगे यहाँ पर एक रेड लाइन आ रहा है छोटा सा, मतलब इसमें कोई एक एरर है। तो वो क्या बोल रहा है यहाँ पर, redefinition of x with a different type char versus int. इसका मतलब क्या हुआ कि हम लोग एक्स को रीडिफाइन कर रहे हैं, जो कि पॉसिबल नहीं है C programming में कि एक ही वेरिएबल नाम से हम लोग अलग अलग वेरिएबल बनाएं, वो पॉसिबल नहीं है। तो अगर हमने एक्स नाम का एक वेरिएबल बना दिया इंटीजर, तो फिर से हम लोग एक्स नाम से कैरेक्टर वेरिएबल नहीं बना सकते, ना ही फ्लोट बना सकते, ना ही डबल बना सकते, हमें कोई दूसरा नाम यूज़ करना पड़ेगा। तो हम लोग यहाँ पर यूज़ करते हैं सी, ठीक है, कैरेक्टर के लिए सी यूज़ करते हैं। तो ये हमारा दूसरा वेरिएबल बन गया सी, जिसके अंदर की हमने सिंगल कोट में ए स्टोर किया। लेकिन आप यहाँ पर एक और चीज़ नोटिस करोगे, ये इसमें बोल, इसको हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पर दो लाइन हमने यूज़ नहीं किया। जैसे क्या हुआ, एक्स के केस में हमने एक्स को एक लाइन पे हमने डिक्लेयर किया और उसके बाद इनिशियलाइज किया दूसरे लाइन पे। लेकिन इस केस में आप देखोगे दो लाइन नहीं यूज़ कर रहा हूँ मैं, एक ही लाइन पे कर रहा हूँ। ये एक तरीके से शॉर्ट तरीका है एक ही वेरिएबल का। अगर आपको पता ही है कि वेरिएबल का टाइप क्या होगा और उसका वैल्यू क्या होगा, दोनों अगर आपको पता है तो हम लोग एक ही लाइन पे उसको डिक्लेयर और इनिशियलाइज कर सकते हैं। जिससे जैसे मैंने यहाँ पर किया, मान लो मुझे पता ही है कि मुझे एक वेरिएबल सी चाहिए जिसमें मुझे एक कैरेक्टर ए को ही स्टोर करना है। मुझे अगर दोनों चीज़ पता है कि वेरिएबल नेम पता है और वेरिएबल टाइप पता है और वेरिएबल टाइप और उसका वैल्यू अगर दोनों चीज़ पता है तो मैं एक ही लाइन में उसको कर दूंगा इनिशियलाइज और डिक्लेरेशन भी। तो वही चीज़ मैंने यहाँ पर किया। तो अगर मैं सेम तरीके से यूज़ करूँ डबल टाइप का वेरिएबल, तो डबल एक डी बनाते हैं और उसको मान लो हमने 1.5 स्टोर किया इसमें, ठीक है। और उसके बाद सेमी कॉलन, सेमी कॉलन बहुत इंपॉर्टेंट है, हर लाइन पे आपको सेमी कॉलन देना ही है। ऐसे आपको मेमोराइज करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप नहीं दोगे सेमी कॉलन और आप रन करोगे तो आपको ऑब्वियसली एरर आ जाएगा, तो आप समझ जाओगे। तो बस आपको याद रखना है कि ये सेमी कॉलन एक तरीके से टर्मिनेशन होता है जो हमें हर लाइन पे देना ही होता है। तो अगर फ्लोट बनाए एक एफ, तो उसमें भी हम लोग 1.55 कुछ एक स्टोर कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा अलग अलग टाइप के वेरिएबल्स, ठीक है। एक बार फिर से मैं बता देता हूँ, चार यहाँ पर जो बेसिक टाइप वेरिएबल्स है वो हम लोग अभी यूज़ करना सीख रहे हैं। एक हो, हो गया इंटीजर जिसपे होल नंबर स्टोर करते हैं, और जो मैंने दो लाइन पे अलग अलग initialization और डिक्लेरेशन अलग अलग लाइन पे आपको दिखाया, जो कि ये एक तरीका है। अगर आपको नहीं पता कि आपका वेरिएबल का वैल्यू क्या होगा, आपको वेरिएबल का वैल्यू बाद में पता चलेगा, लेकिन आपको बस पता है कि ये टाइप मुझे चाहिए, मुझे एक नंबर चाहिए, लेकिन वो नंबर क्या है मुझे नहीं पता, वो मैं बाद में इनिशियलाइज करूँगा। तो आप बस डिक्लेयर करके उसको छोड़ दो। अब बाद में कहीं पर आपको कोड के अगर कोड में वो इनिशियलाइज करना है तो आप बाद में इनिशियलाइज कर सकते हो, ठीक है। वैसे ही हमने बाद में इनिशियलाइज किया, इसमें ट्वेंटी मुझे वैल्यू चाहिए तो मैंने ट्वेंटी इनिशियलाइज किया, जो कि फाइन, कोई एरर नहीं है। और ऐसा भी सिचुएशन हो सकता है जब हमें वेरिएबल का टाइप भी पता है और उसका वैल्यू भी पता है पहले से ही, तो उस केस में हम लोग एक ही लाइन पे उसको इनिशियलाइज और डिक्लेरेशन दोनों कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने एक कैरेक्टर टाइप वेरिएबल डिक्लेयर किया, उसमें एक वैल्यू इनिशियलाइज किया ए, जो कि एक कैरेक्टर है, और कैरेक्टर को हम लोग सिंगल कोट में हमेशा डालते हैं। अगर मैं सिंगल कोट में नहीं डालूंगा तो यहाँ पर आप देखोगे एक एरर आ गया, क्योंकि एरर आ गया, ये बोल रहा है use of undeclared identifier A. इसको लग रहा है ए एक वेरिएबल है क्योंकि वो कोई ये सिंगल कोट में नहीं है, तो इनको लग रहा है कि c programming को लगेगा कि ए एक वेरिएबल है, लेकिन ए नाम के कोई वेरिएबल तो हमने बनाया नहीं। तो जो भी हमें कैरेक्टर जब भी स्टोर करना होता है उसको हम लोग सिंगल कोट में डाल के स्टोर करते हैं, ताकि वो कन्फ्यूज़न ना रहे कि ये वेरिएबल है या कैरेक्टर है। तो एक कैरेक्टर बन गया, तो ये इसीलिए एरर नहीं आया अभी। और फिर हम लोग डबल एक वेरिएबल बना रहे हैं, डबल डी, ये ये है वेरिएबल का नाम डी और ये है वैल्यू। तो सिमिलरली हमने एक फ्लोट वेरिएबल बनाया, उसका नाम दिया एफ, और उसके में एक वैल्यू डाल रहे हैं हम लोग 1.55। और सेम तरीके से हमने हर लाइन को, जैसे मैंने बताया, सेमी कॉलन से एंड कर रहे हैं। अगर हम लोग इसको रन करें, आप देखोगे कोई भी आउटपुट नहीं आया, जो कि ऑब्वियस है, क्योंकि जो मैंने आपको पहले ही बताया कि आउटपुट यहाँ पर देखने के लिए हमें प्रिंटफ यूज़ करना होता है, जो हमने यूज़ नहीं किया। हमने बस वेरिएबल बना के उसमें वैल्यू वगैरह तो डाल दिया। हम अगर एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये वैल्यूज़ हमें यहाँ भी देखना है जब रन करें, मैं इसको अगर फिर से रन करूँ तो आप देखोगे ये मेन बस रन हुआ, लेकिन उसके बाद कुछ नहीं आया। मैं अगर यहाँ पर अगर प्रिंटफ हेलो वर्ल्ड फिर से डाल दूँ, ठीक है, हेलो वर्ल्ड, और स्लैश एन जो होता है वो न्यू लाइन के लिए एक एंटर आ जाएगा उसके बाद, जो मैंने पहले ही बताया, और सेमी कॉलन से हमने एंड कर दिया, जो कि हमेशा कर रहे हैं हम लोग। और फिर से मैं रन करूँ, अब देखो हेलो वर्ल्ड आ गया, लेकिन ये कोई नंबर्स नहीं आया ना, ये कोई कैर इंट ये सब कुछ नहीं आया, क्योंकि हमने इसको प्रिंट नहीं किया। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। तो इस वेरिएबल्स को प्रिंट कैसे करना है वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। सो, अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो मैं ये वीडियोस का लिंक, जो Playlist है इसका लिंक आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप सारे वीडियोस देख सकते हो। और वीडियोस अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो see you in the next video.